Hello friends, welcome back to crazytronics. आज की इस वीडियो में हम tone function के बारे में देखेंगे। tone function क्या होता है, इसका यूज़ किस तरह से किया जाता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि tone function क्या होता है। tone function का यूज़ करके हम Arduino की किसी भी डिजिटल पिन से 50% ड्यूटी साइकिल की स्क्वायर वेव ले सकते हैं और इस स्क्वायर वेव की फ्रीक्वेंसी को भी हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज कर सकते हैं और इस सिग्नल का यूज़ करके हम बज़र से साउंड जनरेट करवा सकते हैं। इसका सिंटेक्स रहता है टोन और इसके अंदर आपको तीन पैरामीटर्स लिखना पड़ता है। पहला पैरामीटर रहता है पिन नंबर, कि आप कौन से पिन से स्क्वायर वेव जनरेट करवाना चाहते हैं। उसके बाद आपको इस स्क्वायर वेव की फ्रीक्वेंसी लिखना पड़ता है और इसके बाद आपको इस स्क्वायर वेव का ड्यूरेशन लिखना पड़ता है कि आप कितने समय तक इस स्क्वायर वेव को जनरेट करवाना चाहते हैं। और यहाँ पर ये जो ड्यूरेशन वाला पैरामीटर है ये ऑप्शनल है, अगर हम इसे प्रोग्राम में नहीं लिखेंगे तब भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो जाएगा। tone function को अच्छे से समझने के लिए हम एक एग्जांपल कंसीडर करते हैं। मान लीजिए कि मैंने Arduino के साथ में एक बज़र को कनेक्ट कर दिया हूँ और मैं इस बज़र से साउंड जनरेट करवाना चाहता हूँ, तो मैं लिखूँगा tone function के अंदर सबसे पहले पिन नंबर, जो कि यहाँ पर है फाइव, और इसके बाद मैं फ्रीक्वेंसी लिखूँगा। यहाँ पर मैं फ्रीक्वेंसी लिख रहा हूँ टू थाउजेंड और इसके बाद मैं लिखूँगा ड्यूरेशन। ड्यूरेशन में मैं लिखूँगा फाइव थाउजेंड मिली सेकेंड। इसका मतलब कि Arduino की पिन नंबर फाइव से जो बज़र कनेक्ट है उससे पाँच सेकेंड तक टू थाउजेंड हर्ट्ज़ का साउंड जनरेट होगा। फ्रेंड्स, अगर मैं tone function में से फाइव थाउजेंड मिली सेकेंड को हटा दूँ तब बज़र में से कंटिन्यू साउंड जनरेट होते रहेगा। और अगर मैं इस साउंड को बंद करवाना चाहता हूँ तो मैं एक और फंक्शन का यूज़ करूँगा जो कि है नो tone function. इस फंक्शन के अंदर हमें सिर्फ एक पैरामीटर लिखना पड़ता है और वो है पिन नंबर। तो यहाँ पर नो tone function ये करेगा कि पिन नंबर फाइव से जो साउंड जनरेट हो रहा है उसको बंद कर देगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम tone function और नो tone function का यूज़ करके Arduino से साउंड जनरेट करवा सकते हैं। फ्रेंड्स, tone function का यूज़ करते समय आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातों का याद रखना पड़ेगा। पहला ये कि आप tone function का यूज़ करके Arduino से 31 हर्ट्ज से नीचे की फ्रीक्वेंसी के साउंड को जनरेट नहीं करवा सकते। और सेकंड इंपॉर्टेंट बात ये है कि अगर आपने tone function के अंदर ड्यूरेशन नहीं लिखा तब Arduino उस साउंड को कंटिन्यू जनरेट करवाएगा। और अगर हम इस साउंड को स्टॉप करवाना चाहते हैं तो हमें नो tone function का यूज़ करना पड़ता है। और तीसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब Arduino tone function को एग्जीक्यूट करता है तब हम Arduino की पिन नंबर थ्री और पिन नंबर इलेवन से पी डब्ल्यू एम आउटपुट नहीं ले सकते।
तो आपको tone function का यूज़ करते समय इन तीनों बातों को याद रखना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इस वीडियो में tone function के बारे में देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम tone function को प्रैक्टिकली परफॉर्म करेंगे, जिसमें हम Arduino के साथ में बज़र को कनेक्ट करेंगे और tone function का यूज़ करके हम बज़र से साउंड जनरेट करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आप Arduino की प्रोग्रामिंग को बेसिक से सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.